फ्रेंज मेरा नाम है टिपू सुल्टान रिबूटेक सेनल में आपका स्वाग अज मैं बताने वाले हुआ आपको आशूस जैन्फोन 5Z के बारे में जो की लॉंच हो जुका है लेकिन इंडिया में अभी तक लॉंच नहीं हुआ है इंडिया में लॉंच होगा 4 जुलाई को तो इस फून को बारे में इस फून के बारे में आप लोग को जानना है तो इस वीडियो को जारू देखिए लिफास से एंड तक तो शालिए शुरूगाटे इस फून के बारे में दोस्तो असूस जन्फन 5Z मोबाल की फिशर्स की बात करू तो इसमें नॉच दिस्प्ले एया केमेरा यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजिन्स केमेरा एया पावर इंजिन एया फेस अनलोक एया फोटो लर्निंग जैसा कूस नेया फिशर्स देखिने को मिल दाए दोस्तो असूस जन्फन 5Z की डिस्प्ले की बात करू तो 6.2 इंच का 19.9 फूल-HD प्लास नॉच दिस्प्ले मिलता है डिस्प्ले में 2.5 dh2-H कर्ब स्क्रीन मिलता है इस्क्रीन रिजोलुशन की बात करू तो 2018 x 2246 पिक्सिल के 6401 PPI यानी पिक्सिल पार इंस मिलता है के मेरा की बात करू तो असूस जन्फन 5Z में 12MP और 8MP का ड्वेल रेर और 8MP का फ्रॉंट AI के मिलता है जा आपे रेर के रेर का 8MP केमेरा ड्याफ्ट केमेरा है असूस को इस फोन में फ्रॉंट फ्लेस देना जरूर देना साहिए था इस फोन में आपको 4GB, 6GB और 8GB RAM मिलता है और ROM की बात करू तो 64GB, 128GB और 256GB ROM मिलता है प्रोसेसर की बात करू तो Qualcomm MSM 8998 Snapdragon का 845 पावरफूल और 2.7GHz का अक्टा कोर प्रोसेसर दिया है और GPU Adreno का 630 मिलता है दोस्तो इस फोन में 300-3000MH का non-removable battery मिलेगा अगर इस फोन की security की बात करू तो इस फोन में आपको AI face unlock मिलता है और पीसे fingerprint sensor मिलता है दोस्तो इस फोन में hybrid SIM tray मिलता है यानि आप एक nano SIM और micro SIM card यूज कर सकते हैं नहीं तो दोनो nano SIM यूज कर सकते हैं इस फोन का weight की बात करू तो 155 gram है यह फोन Android 8.0 Oreo operating system के साथ आता है दोस्तो यह इस फोन की update की बात करू तो इस फोन में आपको Android P का update मिलेगा इस फोन में आपको 2.0 type C charging port मिलेगा जो fast charging support करता है दोस्तो इस फोन की price की बात करू तो अभी तक price कितना होगा यह पता नहीं साल पाया है क्योंकि इंदिया में एफोन 4 July को launch होगा एफोन तो डू कालर में एवेलेवेल होगा midnight blue और material silver दोस्तो इस फोन की प्रोस की बात करू तो AI camera मिलता है 2.0 का fast charging मिलता है snapdragon 845 का powerful processor मिलता है दोस्तो और कौन की बात करू तो 3300 mh का battery मिलता है front flash नहीं मिलता है triple SIM slot नहीं मिलता है जो कि आसकाल बहुत ही जारूरी है दोस्तों अगर इस फोन की उपर मेरा ओपनेंट की बात करूं तो इस फोन में आपको front flash मिलना साहिए था और battery कम से कम 4000 mh का होना तो साहिए था क्योंकि battery आसकल बहुत ही जारूरी हो चुका है मेरा हिसब से इस फोन की कीमत 20,000 का अंडर होना साहिए ता भी बाकी फोन के साथ competition में उटर पड़ेगा बाकी फिशर की बात करूं तो फोन बहुत ही कमाल का है तो दोस्तो आसका वीडियो आप लोगो को कैसा लगा कॉमेंन में जरूर बटाएगा लाइक कीजिएगा सब्क्राइब्स जरूर कीजिएगा क्यूंकि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगो को मिलता रहे